हेलो दोस्तों, मेरा नाम है संतोष कुमार और आप देख रहे हैं technical news cast Hindi channel. मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज हम एक stationary कैटेगरी का एक प्रोडक्ट जिसका नाम है book reader stand और आप इसको paper reader stand भी कह सकते हैं, इसका अनबॉक्सिंग करेंगे, साथ ही साथ उसका एक ओवरव्यू और डेमो भी देखेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो नीचे जो सब्सक्राइब बटन है वहाँ पे प्रेस कर दीजिए, पास में जो घंटी बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं book reader stand का पैकेट। तो इस पैकेट के ऊपर एक नज़र डालते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे लिखा गया है कि लियांगबो, यहाँ पे इसका ब्रांड नेम लिखा गया है, इसका ब्रांड नेम है CopyShelf। नीचे आते हैं तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं लियांगबो stationary लिखा गया है। यहाँ पे इसका मॉडल नंबर लिखा गया है, इसका मॉडल नंबर है 616। यहाँ पे इस book reader stand का पिक्चर मेंशन किया गया है। अब इस पैकेट के पीछे की तरफ देखते हैं तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कुछ फीचर्स यहाँ पे मेंशन किए गए हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे लिखा गया है कि can be adjusted optionally as different line of sight in four bands. और यहाँ पे लिखा गया है कि the ruler is used for separated the row to avoid intermix the row when the edit the article लिखा गया है। यहाँ पे लिखा गया है कि the bottom parts of book manuscript can be clip to avoid them holding up when edit the article लिखा गया है। यहाँ पे इस book reader stand का पिक्चर मेंशन किया गया है और यहाँ पे भी लिखा गया है कि लियांगबो stationary CopyShelf लिखा गया है। यहाँ पे आप इसका प्राइस भी देख पा रहे हैं, यहाँ पे ट्रिपल नाइन लिखा गया है। मैंने इसको सिक्स हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ से अमेजोन से परचेज किया था। कभी-कभी इसका जो प्राइस होते हैं वो अप एंड डाउन भी होते हैं। तो अब इस पैकेट को ओपन करके देखते हैं।
तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं book reader stand आपको कुछ इस तरह दिखाई देगी। इसका जो कलर है ब्लैक कलर है। अब इसका पार्ट्स देखते हैं तो यहाँ पे देखिए एक रेक्टेंगुलर शेप में जो फ्रेम जैसा आप देख पा रहे हैं, ये metal से बना हुआ है। तो यहाँ पे आप देखिए एक क्लिप जैसा दिया गया है, ये plastic से बना हुआ है ये क्लिप। ये एक adjustable document क्लिप है। अगर आप इसके ऊपर कुछ भी डॉक्यूमेंट्स रख रहे हो, चाहे वो किताब या नोटबुक या कुछ पेपर्स कुछ भी रख रहे हो, तो उस फ्रेम के साथ अटैच करके रखने के लिए एक क्लिप यहाँ पे दिया गया है। ये एक adjustable क्लिप है, तो आप इसका पोजीशन चेंज भी कर सकते हैं। आप यहाँ लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, यहाँ पे लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, इस तरफ लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, नीचे लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं। ये एक रिमूवेबल भी है, तो आप इसको आसानी से ऐसे रिमूव भी कर सकते हो। आपका जो कन्वीनियंट है उस कन्वीनियंट के हिसाब से आप इसका पोजीशन चेंज करके उस डॉक्यूमेंट को ऐसे अटैच करके इस फ्रेम के साथ रख सकते हो। यहाँ पे देखिए एक स्केल जैसा दिया गया है, इसको टेक्स्ट हाईलाइट भी कह सकते हैं, इसको मार्कर भी कह सकते हैं, इसको रूलर भी कह सकते हैं, इसको लाइन गाइड भी कह सकते हैं। ये रिमूवेबल भी है, ये adjustable भी है, ये plastic से बना हुआ है। आप इसको इजीली बहुत आसानी से बाहर ऐसे रिमूव भी कर सकते हो। आपका जो पोजीशन, जिस पोजीशन पे आप इसको रखना चाहते हो तो उस पोजीशन पे आप इसको एडजस्ट करके रख सकते हो। अगर आप कुछ भी डॉक्यूमेंट जैसे कि कोई किताब या नोटबुक या कुछ पेपर्स कुछ इसके ऊपर रख के पढ़ रहे हो, किसी भी पोर्शन पे आप उस टेक्स्ट को हाईलाइट करके रखना चाहते हो तो आप इस रूलर को वहाँ पे रख के उस टेक्स्ट को, उस पोजीशन को आप हाईलाइट कर सकते हो। अगर आप कुछ पढ़ रहे हो तो बीच में कोई, चाहे वो पैराग्राफ वाइज चाहे वो लाइन वाइज कुछ भी किताब या नोटबुक या कुछ पेपर पढ़ रहे हो, अगर आप बीच में उठ के जा रहे हो लेकिन उस पैराग्राफ पर, उस लाइन पर आप कुछ मार्क करके रखना चाहते हो याद रखने के लिए, तो उस वक्त भी आप इस रूलर को यूज़ कर सकते हो। इसके नीचे देखते हैं तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक बेस जैसा, एक प्लेटफॉर्म जैसा यहाँ पे दिया गया है। ये plastic से बना हुआ है, अच्छा क्वालिटी का plastic है ये। आप इसके ऊपर कुछ भी किताब या नोटबुक कुछ भी आप इसके ऊपर रख सकते हैं और इस बेस के साथ आप देखिए दो क्लिप्स भी यहाँ पे दिया गया है लेफ्ट एंड राइट पे। यहाँ पे एक क्लिप दिया गया है, यहाँ पे भी एक क्लिप दिया गया है। ये जो दो क्लिप्स है ये भी plastic से ही बना हुआ है, ये रिमूवेबल नहीं है लेकिन ये adjustable है। आप इसको आगे पीछे ऐसे कर सकते हैं। अगर आप कुछ भी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे रख रहे हैं या कोई नोटबुक या किताब कुछ भी यहाँ पे रख रहे हैं तो उस किताब या नोटबुक कुछ भी ये स्टैंड के साथ प्रॉपरली स्टेबल में रहने के लिए, प्रॉपरली फिक्स होने के लिए आप इस क्लिप को आगे पीछे करके एडजस्ट करके फिक्स कर सकते हैं। इस फ्रेम में यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इसका ब्रांड नेम भी मेंशन किया गया है, यहाँ पे इसका मॉडल नंबर भी लिखा गया है 616 लिखा गया है। अब इस फ्रेम का डायमेंशंस भी चेक करते हैं, मतलब इसका लेंथ एंड विड्थ भी चेक करेंगे, स्केल लेके सेंटीमीटर वाइज चेक करेंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इसका जो विड्थ है वो लगभग 21 सेंटीमीटर है इसका विड्थ, और इसका हाइट भी चेक करते हैं तो ये हाइट जो है वो लगभग 30 सेंटीमीटर तक है। ये मतलब ये एक ए फोर पेपर साइज का है ये फ्रेम। अब इस स्टैंड के पीछे की तरफ देखते हैं तो स्टैंड के पीछे की तरफ देखते हैं तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक क्लैंप जैसा दिया गया है, ये metal से बना हुआ है, ये एक adjustable क्लैंप है ये। और इस बेस यानी कि प्लेटफॉर्म पे देखिए एक प्रोविज़न दिया गया है, मतलब सात ग्रूव्स जैसा दिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सात अलग-अलग कट्स यहाँ पे किया गया है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं जो गैप है यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इसका जो इस क्लैप को आप ऐसे इस गैप में रख के, एक एक गैप में रख के इस स्टैंड का जो एंगल अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो चेंज कर सकते हैं। ऐसे देखिए अगर आप मैं ऐसे रख रहा हूँ तो इसका एक एंगल होगा यहाँ पे, और इस तरफ रखूँगा तो यहाँ पे देखिए इस तरह और एक एंगल चेंज हुआ। ऐसे आप अलग-अलग एंगल में इसको रख के यूज कर सकते हैं। देखिए ये एक एंगल है, अब मैं इस क्लैंप को दूसरे एक लाइन पे रख रहा हूँ, देखिए और एक एंगल है। ऐसे आप सात अलग-अलग एंगल्स में रख के इस स्टैंड को आप यूज कर सकते हैं। तो इसका जो वेट है स्टैंड का 284 ग्राम्स है स्टैंड का वेट। ये स्टैंड बहुत लाइट वेट है, कॉम्पैक्ट है, तो आप इसको इजीली कहीं पे भी कैरी कर सकते हैं। अगर आप कहीं पे भी इसको इस तरह रख रहे हैं तो वहाँ पे ये ज़्यादा स्पेस भी ऑक्यूपाई नहीं कर रहा है, ये स्टडी भी है। ये जो चीज़ है बहुत यूजफुल चीज़ है हमारे डेली लाइफ में। आप इसको इंडोर में यानी कि घर में भी यूज़ कर सकते हैं, आप इसको आउटडोर में यानी कि ऑफिस में भी यूज़ कर सकते हैं। इसकी कुछ आवश्यकता यानी कि बेनिफिट्स देखें तो मान लीजिए आप कुछ डॉक्यूमेंट टाइप कर रहे हैं, किसी किताब या नोटबुक, किसी पेपर देख के आपके सिस्टम या पीसी में कुछ टाइपिंग कर रहे हैं, उस वक्त उस डॉक्यूमेंट को, उस पेपर को, उस नोटबुक को, चाहे वो बुक जो भी हो, उसको आप अगर स्टैंड में रख के उसको व्यू करते हुए टाइप करेंगे तो बहुत आसानी से आप टाइप कर पाएंगे।
अगर बिना स्टैंड के अगर उस किताब को, उस नोटबुक को, उस पेपर को नीचे रखते हुए आप टाइप करेंगे तो बार-बार आपका जो सिर है उसको नीचे झुकाना पड़ता, आपका गर्दन में भी थोड़ा आपको दर्द महसूस होगा। लेकिन अगर आप स्टैंड में उस डॉक्यूमेंट को रख के यूज़ करेंगे तो वो सब प्रॉब्लम आप वहाँ पे फेस नहीं कर पाएंगे। ये जो चीज़ है स्टूडेंट जो पढ़ाई कर रहे हैं, जो छात्रों विद्यार्थी होते हैं, उनके लिए भी एक अच्छा यूजफुल चीज़ है। वो यहाँ पे किताब या नोटबुक रख के कुछ पढ़ाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, कुछ नोट्स प्रिपेयर करना या उनके होमवर्क कुछ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, कुछ एग्जाम प्रिपेयर कर रहे हैं तो वो भी आसानी से वो सब यहाँ पे कर सकते हैं। जो नए नए टाइपिंग सीख रहे हैं, चाहे किसी कंप्यूटर या किसी टाइपिंग मशीन में टाइपिंग सीख रहे हैं, तो उस वक्त उस डॉक्यूमेंट को यहाँ पे रखते हुए व्यू करते हुए टाइपिंग करेंगे तो आसानी से वो टाइपिंग भी सीख पाएंगे। सीनियर सिटीजन्स, वृद्ध यानी कि बुजुर्ग जो होते हैं, उनको थोड़ा पढ़ने में दिखने में दिक्कत हो रहा होगा, जैसे कि कुछ नॉवेल, स्टोरी बुक्स, मैगजीन्स जो भी हो वो इस स्टैंड पे रख के आसानी से भी पढ़ सकते हैं। जो सिंगर्स होते हैं, जो स्क्रिप्ट देख के गाना गाना चाहते हैं या कुछ गाने सीखना चाहते हैं, उनके लिए भी एक यूजफुल चीज़ है। जो स्पीच प्रैक्टिस कर रहे हैं या कुछ स्टेज परफॉर्मेंस के लिए कुछ स्पीच प्रैक्टिस करते हैं, जो डिबेट के लिए कुछ प्रैक्टिस करना चाहते हैं, उनके लिए भी एक यूजफुल चीज़ है। अब हम इस बुक स्टैंड में कुछ किताब, नोटबुक्स, बुक्स और पेपर्स ऐसे कुछ रख के यहाँ पे एक डेमो भी देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास एक ए फोर पेपर साइज़ का एक डॉक्यूमेंट है, इसको हम स्टैंड में रखेंगे। तो इसके लिए हम यहाँ पे देखिए जो ये जो स्टैंड में देखिए ये जो क्लिप दिया गया इसको हम पहले हटा देंगे, इसको बाहर निकाल देंगे। उसके बाद ये जो रूलर दिया गया है, ये जो मार्कर, इसको भी हम बाहर निकाल देंगे ऐसे। उसके बाद इस डॉक्यूमेंट को हम स्टैंड में ऐसे रखेंगे। तो नीचे आप देख पा रहे हैं दो क्लिप्स दिया गया है, एडजस्टमेंट क्लिप्स, उसको हम ऐसे प्रेस कर देंगे आगे, देखिए ऐसे। तो यहाँ पे देखिए ये डॉक्यूमेंट जो है वो प्रॉपरली फिक्स हो चुका है इस प्लेट के साथ, बैक में जो metal शीट है उसके साथ ये अटैच हो चुका है। और भी अच्छे तरह से अटैच होने के लिए ये जो एडजस्टमेंट क्लिप दिया गया है, डॉक्यूमेंट क्लिप, इसको हम यहाँ पे ऐसे इसको लगा देंगे। ऐसे लगाने से देखिए ये जो डॉक्यूमेंट है ये प्रॉपरली फिक्स हो चुका है। अब हम अच्छे तरह से इसको देख के पढ़ सकते हैं, कुछ टाइप करना है तो कर सकते हैं। तो ये जो क्लिप है आप, आपके जो कन्वीनियंट है उसके हिसाब से आप चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पे लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, नहीं तो इस तरफ कहीं पे लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, नहीं तो इस तरफ आप लगाना चाहते हैं तो इसको ऐसे लगा सकते हैं। ऐसे आप इसको इंटरचेंज कर सकते हैं, कहीं पे भी आप इसको ऐसे लगा सकते हैं।
तो यहाँ पे और एक जो लाइन गाइड दिया गया है, ये जो टेक्स्ट हाइलाइटर, इसको भी हम कहीं पे अगर मार्क करना चाहते हैं, किसी प्लेस पे हाईलाइट करना चाहते हैं, किसी प्लेस को हम याद में रखने के लिए चाहते हैं, तो इसको हम वहाँ पे ऐसे यूज़ कर, सपोज मैं मान लीजिए मैं यहाँ पे कुछ इसको मार्क करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे देखिए इसको मैं ऐसे लगा दूँगा, तो ये जो पोर्शन है, ये जो भाग है, यहाँ पे ये हाईलाइट हो चुका है। इस तरह आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसको हटा देंगे। यहाँ पे और एक डॉक्यूमेंट रख के भी देखते हैं। यहाँ पे एक पैम्पलेट है, एक ब्रोचर जैसा एक डॉक्यूमेंट है, इसको हम यहाँ पे रखना चाहते हैं तो ऐसे भी हम यहाँ पे रख सकते हैं। देखिए अब ये जो क्लिप दिया गया है इसको हम यहाँ पे ऐसे प्रेस कर देंगे तो ये अच्छे तरह से फिक्स हो चुका है। और भी अच्छे तरह से फिक्स होने के लिए, अटैच होने के लिए ये जो क्लिप है उसको हम यहाँ पे ऐसे लगा देंगे तो ये देखिए अच्छे तरह से स्टिक हो चुका है। अब हम इसको हटा देंगे। एक मैगजीन को यहाँ पे रख के देखते हैं। ये एक मैगजीन है, जैसे कि एक करंट अफेयर्स का किताब है। इसको हम कहीं पे बीच में ऐसे खोल के, अगर इसको हम ऐसे फोल्ड करके देखिए, ऐसे फोल्ड करके अच्छे तरह से इसको हम स्टैंड में रखेंगे तो देखिए इसको हम ऐसे स्टैंड में रख के, रखने के बाद यहाँ पे देखिए दो क्लिप्स दिया गया, उसको हम यहाँ पे प्रेस कर देंगे आगे अच्छे तरह से। देखिए ये जो किताब है इस प्लेट के साथ ये अच्छे तरह से स्टिक हो चुका है। और भी अच्छे तरह से स्टिक होने के लिए यहाँ पे जो क्लिप दिया गया उसको हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। जैसे कि हम यहाँ पे इसको लगा देंगे तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये प्रॉपरली फिक्स हो चुका है। ऐसे भी हम इस किताब को ऐसे रख के पढ़ सकते हैं, कुछ लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं। अगर यहाँ पे कहीं पे हाईलाइट करना चाहते हैं, किसी एक जगह पे हम इसको याद में रखना चाहते हैं, तो उस हाईलाइटर को हम यहाँ पे, इस मार्कर को हम, इस रोलर को, लाइन गाइड को हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। ऐसे सपोज़ मान लीजिए मुझे यहाँ पे चाहिए, हाईलाइट चाहिए इस टेक्स्ट के पास, तो इसको मैं देखिए ऐसे ऐसे लगा के यहाँ पे हाईलाइट कर सकता हूँ। मान लीजिए मैं यहाँ तक पढ़ा हूँ तो बीच में मैं बाहर जा रहा हूँ, फिर से वापस आके इस जगह पर ही आना चाहता हूँ, याद में रखना चाहता हूँ, तो उस वक्त इस स्केल को मैं यहाँ पे मार्कर जैसा यूज कर सकता हूँ। इस तरह आप इसको यूज कर सकते हैं। तो अब हम इसको निकाल देंगे और एक यहाँ पे नोटबुक भी रख के देखेंगे।
ये एक नोटबुक है, ये कम पेज का एक नोटबुक है, इसको मैं यहाँ पे रखना चाहता हूँ। तो इसको देखिए मैं ऐसे ओपन कर चुका हूँ। ओपन करके यहाँ पे स्टैंड में ऐसे रख रख सकता हूँ, इसको रखना चाहता हूँ तो तो ऐसे ओपन करके देखिए, ऐसे ओपन करने के बाद ये जो क्लिप नीचे दिया गया है उसको हम यहाँ पे प्रेस कर देंगे, ज़ोर से थोड़ा टाइटली प्रेस कर देंगे। देखिए ये कितने अच्छे तरह से फिक्स हो चुका है। और भी प्रॉपरली फिक्स होने के लिए ये जो क्लिप दिया गया है इसको हम यहाँ पे रख देंगे ऐसे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ऐसे किताब को ओपन करके भी हम यहाँ पे अटैच कर सकते हैं, अच्छे तरह से इस किताब को पढ़ सकते हैं, कुछ टाइप करना है तो कर सकते हैं। कितना कन्वीनियंट है ये, देखिए आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो अब हम इस नोटबुक को हटा के एक थोड़ा ज़्यादा पेज का एक नोटबुक है उसको हम यहाँ पे रख के भी देखेंगे। मेरे पास और एक नोटबुक है जो ये थोड़ा बड़ा नोटबुक है, ये थोड़ा ज़्यादा पेजेस का नोटबुक है, तो इसको हम यहाँ पे स्टैंड में रखेंगे। तो देखिए ऐसे मैं इसको ओपन कर रहा हूँ, इसको ओपन करके ऐसे मैं यहाँ पे रखना चाहता हूँ तो ऐसे रख सकता हूँ। अगर मैं इसको ऐसे रखना चाहता हूँ तो ऐसे रख सकता हूँ, इस एक पोजीशन में रख सकता हूँ। अगर मैं चाहता हूँ कि इसको ऐसे रखूँ तो वैसे भी यहाँ पे मैं रख सकता हूँ। देखिए तो ये जो पेज है इस तरफ आ रहा है, उसके लिए ये जो क्लिप यहाँ पे दिया गया है हम इसको यूज़ करेंगे। यहाँ पे देखिए, देखिए ये यहाँ पे फिक्स हो चुका है। ये जो प्ले पेज है वो अब इस तरफ नहीं आएगा, वो प्रॉपरली फिक्स हो चुका है। इस तरह हम इस स्टैंड को यूज़ करके इस किताब को पढ़ सकते हैं ऐसे। अगर मैं चाह रहा हूँ इस नोटबुक को मैं ऐसे फोल्ड करके रखूँ तो देखिए ऐसे फोल्ड करके भी रख सकता हूँ। देखिए ऐसे फोल्ड भी करके यहाँ पे स्टैंड पे रख के यूज़ कर सकता हूँ। देखिए तो ऐसे भी मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ। तो अब हम इस नोटबुक को बाहर निकाल के और एक बुक किताब को हम यहाँ पे रखेंगे। ये एक बुक है, ये थोड़ा ज़्यादा पेज का बुक है, थोड़ा मोटा बुक है ये, इसको हम यहाँ पे रखेंगे। तो ये जो प्लेटफॉर्म पे ऊपर हम इसको रखेंगे, देखिए ये इसका जो थिकनेस आप यहाँ पे देख पा रहे हैं इस किताब का, इसको हम यहाँ पे रखना चाहते हैं तो इसको हम ऐसे ओपन कर देंगे कहीं पे। देखिए ऐसे हम ऐसे रख सकते हैं इस प्लेटफॉर्म के ऊपर।
ऐसे रख के यहाँ पे दो क्लिप जो दिया गया उसको हम यहाँ पे ऐसे प्रेस कर देंगे। देखिए तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये कितने अच्छे तरह से फिक्स हो चुका है। हम ऐसे भी इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर मैं थोड़ा इसको मूव करना चाहता हूँ उस तरफ, देखिए ऐसे रखना चाहता हूँ तो उसको मैं ऐसे रख सकता हूँ, ऐसे भी यूज़ कर सकता हूँ। अगर मैं इस किताब को ऐसे रखना चाहता हूँ, देखिए ऐसे, तो भी मैं ऐसे रख के यूज़ कर सकता हूँ। तो ऐसे आप यहाँ पे स्टैंड में बुक्स को, नोटबुक्स को, मैगजीन्स को, स्टोरी बुक को, कुछ भी आप ऐसे डॉक्यूमेंट शीट्स को कुछ भी रख के पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। लिखना चाहते हैं, मतलब कुछ देख के लिखना चाहते हैं, नीचे कंप्यूटर में टाइप करना चाहते हैं तो वैसे भी आप इजीली बहुत आसानी से कर सकते हैं। तो अब चलिए हम कंक्लूजन पे चलते हैं। तो दोस्तों ये था एक book reader stand का अनबॉक्सिंग और उसका एक ओवरव्यू और डेमो। अगर आप इस प्रोडक्ट को परचेज करना चाहते हैं तो वो परचेज लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, वहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो नीचे जो सब्सक्राइब बटन है उसे प्रेस कर दीजिए, पास में जो घंटी बटन है, बेल आइकन है, उसे भी प्रेस कर दीजिए, ताकि मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन आ जाएगा। अगर आप कुछ कॉमेंट करना चाहते हैं तो नीचे कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट भी कर सकते हैं। तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय। आपका दिन शुभ हो।